Xn equal to one minus one upon three whole square, one minus one upon six whole square and so on, one minus one upon n n plus one divided by two whole square, n greater than equal to two, then limit of xn is. तो हमें xn की limit फाइंड आउट करनी है और आपको जो यहाँ पर xn गिवन है वो ये दे रखा है। तो सबसे पहले जो आपको ये लास्ट में जो टर्म दी गई है, जिसका यहाँ पर क्या है, xn क्या है, product of all these bracket. तो यहाँ पर ये जो लास्ट ब्रैकेट है, एक्चुअली मैं इसको फाइंड आउट कर लेता हूँ कि ये ब्रैकेट मेरा क्या है, क्योंकि जब भी हम limit वगैरह निकालते हैं तो हम हमको उसका nth टर्म पता होना चाहिए। तो nth टर्म तो हमें पता है, लेकिन ये जो nth टर्म की जो लास्ट यहाँ पर ब्रैकेट है उसको हम थोड़ा जनरलाइज करना चाहते हैं। तो इसको कैसे करेंगे, अगर मैं इसका एलसीएम ले लेता हूँ तो n square plus n minus two upon n n plus one, इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं। ये जो लास्ट टर्म है इसको जो मैंने बोला लास्ट टर्म नहीं बोलूंगा क्योंकि प्रोडक्ट है, तो ये लास्ट ब्रैकेट बोल बोल रहा हूं मैं, एल बी यानी कि लास्ट ब्रैकेट, तो वो ये हो गया है। और इसको अगर मैं फैक्टराइज कराता हूं तो ये मिलेगा मुझको एन प्लस टू और n minus one divided by n n plus one. तो यहाँ पर इसका मीनिंग, ये जो लास्ट ब्रैकेट है इससे प्रीवियस जो ब्रैकेट्स हैं, ये जो आप देख रहे हैं one minus one upon three यहाँ पर जो ये है, और one minus one upon six, all these brackets can be written with the help of this last bracket. तो यहाँ पर क्या है, ये सभी का तो स्क्वायर है ही, तो फर्स्ट जो आपका एंट्री होगा ब्रैकेट में, इनसाइड द ब्रैकेट, वो क्या होगा, यहाँ पर एन की जगह टू पुट करेंगे तो ये हो जाएगा। इसको आप और अच्छे से लिख सकते हैं, n minus one upon n, और यहाँ पर आप लिख सकते हैं एन प्लस वन और ऊपर एन प्लस टू। एक्चुअली मैंने यहाँ पर क्या किया है, क्या किया है, ये सबसे कम एंट्री, फिर उस उससे एक ज्यादा, फिर उससे एक ज्यादा, फिर उससे एक ज्यादा, यानी कि एक तरह से साइक्लिक ऑर्डर में मैंने इसको लिख दिया है एंटी क्लॉकवाइज। तो इससे क्या हेल्प मिलेगी, यहाँ पर मैं टू रखूंगा तो इससे ऊपर की एंट्री वन होगी, फिर वन टू, यहाँ पर थ्री, यहाँ पर फोर, तो ये फर्स्ट ब्रैकेट मेरा आ गया है। ऐसे ही जो एक्स एन का नेक्स्ट ब्रैकेट होगा वो क्या होगा, जहां से ये जो रो है ये कॉलम बनेगा टू थ्री और यहाँ पर थ्री, तो ये फोर फाइव, इस तरह से आप इसमें लगाते जाइए ये स्क्वायर। फिर ये जो एक तरह से इसको आप रो समझिए, इसको रो समझिए और फिर इसका कॉलम बना दीजिए, तो ये थ्री फोर फिर फाइव सिक्स ये हो ये हो जाएगा आपका। और इसी तरह अगर मैं नेक्स्ट लिखूं तो ये फोर फाइव को आप कॉलम बनाइए तो यहाँ पर आ जाएगा फोर, ये फाइव, यहाँ पर सिक्स सेवन, इस तरह से।
तो फोर फाइव सिक्स सेवन इस तरह से four five six seven three four five six, यहाँ पर भी आपका साइक्लिक ऑर्डर फॉलो हो रहा है, उस सॉरी एंटी क्लॉकवाइज। तो ये आपके एंटी क्लॉकवाइज में हमने लिख दिए हैं। एंटी क्लॉकवाइज से यहाँ पर क्या फायदा हो रहा है वो अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं। और एंड सो ऑन, ये इसकी लास्ट एंट्री ये होगी जो अभी ऊपर मैंने लिखी हुई है। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि ये जो एक तरह से डायगोनल है हमारा, अगर मैं इसको एज ए स्क्वायर ब्रैकेट मान लूं, सॉरी अगर मैं इसको एज ए मैट्रिक्स मान लूं वन टू फोर थ्री, तो ये जो डायगोनल है हमारा, ये दूसरा जो ब्रैकेट होगा टू थ्री फाइव फोर, तो ये वाला जो डायगोनल है ये प्रिंसिपल डायगोनल से कैंसिल आउट हो जाएगा, क्योंकि प्रोडक्ट में है, यानी कि ये टू जो है ये डिनोमिनेटर में है तो ये न्यूमरेटर में है, ये कैंसिल आउट हो जाएगा, और ये न्यूमरेटर में है तो ये डिनोमिनेटर में है। तो इस तरह से आपका क्या चल रहा है, ये डायगोनल, फिर आपका ये वाला डायगोनल, इस तरह से प्रिंसिपल डायगोनल, फिर ये वाला डायगोनल, तो ये कैंसिल आउट होगा आपका इस वाले डायगोनल से। तो डायगोनल एंट्रीज सारी कैंसिल आउट हो रही हैं। फिर ये वाला जो होगा, ये वाला डायगोनल, ये अगले वाले से कैंसिल हो जाएगा, यानी कि ये सारी एंट्री इस ब्रैकेट के यूज हो गई हैं, इसकी यूज हो गई हैं, तो ऐसे इसकी भी यूज हो जाएँगी। तो यहाँ से जो बचा है, यहाँ पर ये जो प्रिंसिपल डायगोनल की एंट्री है वन अपॉन थ्री, यानी कि one upon one into one upon three, तो इसका मीनिंग हुआ वन अपॉन थ्री, या मैं इसको रीराइट कर लेता हूँ one upon one into one upon three, इसका होल स्क्वायर। और यहाँ से आपकी जो लास्ट एंट्री बची है, तो आप देख सकते हैं कौन सी एंट्री हमारी बचेगी। हमारी जो एंट्री बचेगी वो डायगोनल, ये ये वाली एंट्री बचेगी जो इस तरह का डायगोनल हमारा होगा, यानी कि n plus two upon n, यानी कि इस तरह से आप जाते जाएँगे तो one upon n into n plus two divided by one, या इसको इस तरह से हम कॉम्पैक्ट फॉर्म में लिख सकते हैं। तो ये हमारा एक्स एन आ गया है। तो अब जो हमारी फर्स्ट टर्म है इसको मैं वन अपॉन थ्री का होल स्क्वायर लिख देता हूँ, और यहाँ पर सभी, क्योंकि ये वन वन हो गया है, क्योंकि ये सारा रिजल्ट कैंसिल हो गया, तो वन का स्क्वायर वन वन वन, तो क्योंकि ये सारे प्रोडक्ट में है तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो लास्ट एंट्री का क्या रहेगा, ये हो जाएगा एन प्लस टू और डिवाइडेड बाय एन, इसका होल स्क्वायर। तो यहाँ से आप देख रहे हैं कि अगर आप एन, एन यहाँ से कॉमन ले लें तो ये क्या होगा, one plus one plus two upon n, और नीचे हो जाएगा, वो तो कैंसिल आउट हो जाएगा, तो यहाँ से ये ब्रैकेट बचेगा और आपका यहाँ पर वन अपॉन थ्री का होल स्क्वायर आपका है ही। तो जब आप इसमें limit पुट करेंगे, when limit n tendings to infinity तो ये वाली टर्म तो चली जाएगी जीरो को, तो यहाँ से वन आएगा। तो आपका जो फाइनली रिजल्ट आएगा, फाइनल रिजल्ट क्या आएगा, वन अपॉन थ्री का होल स्क्वायर, जिसको हम कह सकते हैं वन अपॉन नाइन। तो अब जो हमारा आंसर आया वो वन अपॉन नाइन आया है। तो हम देख लेते हैं कि हमारा कौन सा ऑप्शन मैच कर रहा है। तो हमारा ऑप्शन बी मैच कर रहा है, ऑप्शन बी, तो यही हमारा राइट आंसर होगा।